इस वीडियो में आज हम आपको बताने वाले किस तरीके से HP Company का HP LaserJet M1005MFP111 इस लेजर पिंटर को किस तरीके से इस पिंटर का ड्राइवर अपने कंप्यूटर या लैप्टॉप में इस पिंटर करने के बद इस पिंटर को कनेट करके यूज कर पाएं प्रिंट आउट के लि ड्राइवर डाउनलोड करने के बद कैसे इनिस्टॉल करना है ड्राइवर डाउनलोड और इनिस्टॉल करने के बद फिर कैसे इस पिंटर को कनेट करना है जिससे पिंटर कनेट होने के बाद कि जब भी आपने कंप्यूटर लैप्टॉप से कोई प्रिंट कमांड दें इस पिंटर के scanner में कोई matter रख के scan करना चाहते हैं अपने computer laptop में देखना चाहते हैं तो वो चीज़े भी कैसे हो पाई सारी चीज़े मैं इस वीडियो में step by step आपको डीटेल में बताने वाला हूँ तो अगर आपको भी सारी जानकारी जाननी है तो प्लीज वीडियो स्किप मत कीजेगा तो यहाँ पर हमारे पास HP company HP laser jet M1005 MFP model का यह printer जो की all-in-one feature के साथ हमारा printer आता है इस printer को मैं connect करके अपने computer laptop में आपको दिखाऊंगा कि कैसे वहाँ पे इस printer को connect करना है connect करने के बाद printer के driver को कैसे download करके कैसे install करना step by step मैं detail में इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ लेकिन उससे पहले यहाँ पर आपका printer on होना चाहिए printer में कुछ paper आप लगा दीजेगा उसके बाद printer की USB cable एक साइट आपके printer में connect होनी चाहिए दूसरे साइट आपको महाँ पर connect कर लेनी है जहां भी इस printer का जो है आपको driver install करना है driver install करने से पहले कैसे आपको driver download करना है चली हम आपको ले चलते हैं अपने laptop के screen पर फिर में महाँ पर step by step जो step आपको बताने वाला हूँ सेम वही step को follow करके आप इस printer को बहुत ही आसानी के साथ connect कर सकते हैं तो यहां पर अपनी laptop के screen पर आज चुके हैं तो यहां पर सबसे पहले आपको अपने printer का driver download कर लेना है उसके लिए आपको अपने computer laptop में internet connection connect कर लेना है फिर आप कोई भी browser open कर लीजेगा browser open करने के बाद यहां पर आपको type करना HP laser jet M1005 driver download यह type करने के बाद आपको inter trust कर देना है फिर यहां पर आपको कई सारी website के link यहां पर आपको उस link पर क्लिक करना जो मैं आपको बता रहा हूं यहां पर support.hp.com वाले link पर ही क्लिक करिएगा यह official website है HP की इस पर आप right click करके new tab भी open कर सकते हैं इसको अब यह driver का आपका page खुल चुका है आपकी printer का जहां पर आपको आपके printer का model number सो हो जाएगा फिर यहां पर choose different product का option सो हो जाएगा इसके नीचे detected operating system यहां पर सो हो जाएगा यहां पर जो भी आपके laptop में windows पढ़ी होगी वह windows आटोमेटिक करके उसका driver आपको सो कर देगा अगर आप किसी और operating system के लिए driver download करना चाहते हैं तो जहां से choose से different OS पर click करके आप उस OS का driver download कर सकते हैं जहां पर सारे वर्जन दिये हैं windows के यहां पर अपने हिसाप से choose कर लिजिए गया जिस windows में आपको इस printer का driver इस्टॉल करना है उसी windows का आपको driver download कर लेना है मुझे यहां operating system चेंज नहीं करना है क्योंक इसके बाद यहां पर आपको driver ओले option पर जाना है यहां पर देख लिजिए HP laser jet M1005 full solution यहां पर आगया है यहां पर right hand पर download का एक option मिल जाएगा इस पर right click करके new tab भी open कर सकते हैं या उसी पर भी click कर सकते हैं जैसे इसको हम click करेंगे यहां पर यह driver आपका download होना चालू हो folder बना कि इस driver को रख सकते हैं बाद में भी driver आपका काम आने वाला है जब कभी अगर दोबारा से आपको install करने के जरूत पड़ी तो अब यहां पर यह printer का driver तो हमारा successfully download हो चुका है अब हमारा internet connection का काम खतम हो चुका है तो आप चाहें internet connection discount कर सकते हैं या connect रहने देंगे उस अगा दी है laptop में printer आपको on होना चाहिए फिर उसके बाद इस driver को आपको double click कर देना है double click जैसे करेंगे यहां पर आपको फिर yes कर देना है yes करने के बाद को इस तरह का जो है आपके सामने option आएगा फिर यहां पर थोड़ा सा wait करना है आपको अब यहां पर आपको install वाले option प आपको on होना चाहिए अब यहां पर देख लिए हमारे printer का driver successfully install हो चुका है यहां पर message भी आ चुका है installing completed यहां पर आपको दो टिक का option मिल जाएगा यहां पर register your project से टिक आपको हटा देना है print text page पे टिक रहने देना है उसके बाद आपको finish कर देना है यहां पर आपका लगा printer में आपका यह printer successfully connect हुआ है कि नहीं हुआ तो control panel में device in printer हम open कर लेते हैं अब यहां पर देख लिए यहां पर आपके जितने भी printer आपके install होंगे सारे यहां पर आ जाएंगे यहां पर हम चलते हैं HP laser jet M1005 वाले printer पर इस पर right click करते हैं right click करने के बाद यहां पर आपको set as a default printer printer पर टिक कर देना है उसके बाद okay कर देना है फिर यहां पर आपको एक बार refresh करना है और यहां पर एक बार printer आपको off करके दोबारा से on कर लेना है या फिर आप printer की USB cable निकाल के फिर से लगा सकते हैं यहां पर देख सकते हैं printer कर driver तो हमारा successfully install हो चुका है लेकिन यहां पर printer printer पर right click अगर करते हैं तो यहां पर नीचे एक troubleshoot को option आता है तो इस टाइप का अगर error आपके भी computer laptop में जिसमें इस printer का driver install किया यहां पर आ रहा है तो मैं जो आगे step बताने जा रहा हूं उसी step को follow करिए यह problem resolve हो जाएगी अगर आपका successfully printer यहां पर ready हो चुका है और यहां प printer आपका successfully connect हुआ है तो आप यह step skip कर दीजिए जो मैं अभी बताने वाला हूं अगर यह error आपके सामने आ रहा है right click करने पर टुबर शूट का यहां पर device in printer से इस printer पर right click करने के बाद यहां पर आपको बिना printer को select किये हुए कहीं भी खाली स्थान पर right click करिए यहां पर device manager का option आ जाएगा इस पर आपको क्लिक करना तो इस type की window आपके सामने open हो जाएगी यहां पर देख सकते है HP laser jet M1005 का driver जो हमारा यहां पर missing बता रहा है तो इसको कैसे clear करना है तो इस पर आपको right click करना update driver पर click करना है browse my computer for driver पर click करना है फिर browse option पर click करना है फिर यहां पर आपको local डिक्सी में जाना है local डिक्सी पर जैसे click करेंगे यहां पर आपको एक folder मिल जाएगा ljm1005-mfp-4-solution के नाम से इस पर आपको click कर देना उसके बाद OK कर देना है अगेन यहां पर next पर आपको click कर देना है यहां पर यह driver जो missing आपका बता रहा था यह driver आपका यहां से successfully जो ह है उठा लेगा यहां से अब यह आप सोच रहे होंगे c drive में यह folder कैसे आया यह c drive में folder जब हम इस driver के setup को install कर रहे तो इसकी एक file is track होके c drive में automatic folder create करके वहां पर driver इसका save हो गया था यहां पर देख लिए driver जो हमारा missing था यह driver हमारा clear हो चुका है तो इसको हम बंद कर देते ह अब यहां पर control panel में जो device in printer का हमने जो option खोल लखा तो यहां पर रिफ्रेस करते हैं तो यहां पर देख लिजीए hp 1105 का जो हमारा printer थी यहां पर successfully यहां पर green tick हो चुका है जहां पर search error default पर हमारा tick था तो यहां पर tick किया तो यहां पर green tick हो गया है अब यहां पर देख लिए प्रिंट को option भी हट चुका error का जो option आ रहा था टूबर शूट के बगल यलो कलर का यहां पर और सारे option भी सो करने लगे अब यहां पर आपको printer properties में जाके यहां पर एक print text page पे क्लिक कर देना है जिससे आपको यह clear हो जाए कि आपके इस computer से जब हम को यह print out देते हैं तो हमा आपको scan करना बता देते हैं किस तरीके से आपने printer में जो matter रखें उसको किस तरीके से अपने computer laptop में scan करके देख सकें तो हमने अपना एक matter जो text print out निकला था उसको scan में रख दिया है अब आप scan करने के बाद यहां पर start scan का option है इस पर आपको क्लिक करना है यहां पर आपको अगरे सेट करनी brightness contrast वगर आप अपने इसाफ से कस्टमाइज कर सकते हैं यहां पर जो चीज़े को कस्टमाइज करनी है मैं इसको डिफॉल्ट रहने देता हूँ जहां से पहले आप चाहें तो प्रिव्यू देख सकते हैं यहां पर प्रिव्यू दिखा देते हैं यहां पर ह किस नाम को सेश्कू हैं इसके बाद import हैं कर देंडाना फाइल आपकी सेवी हैं तो आप देख लीजेगा जहां पर आम चीज़ेए ऐसी देफो सर्फ कर सकते हैं और आप चाहें तो इस सर्फ को कुछर का हैं देख सकते हैं यह भी हमारा इस का सिर्ष कर सकते modular को option को shortcut create करके desktop पे भी ला सकते हैं कैसे आपको लाना है इसके लिए आपको control panel open करना है फिर डिवाइस एंट पिंटर open करना है फिर आपको इस printer पर right click करना है right click करने पर create shortcut का option मिलेगा जैसे इस पर click करेंगे yes कर दीजेगा yes करने के बाद देख सकते होंगे desktop पे आपके option create हो चुका जहां पर इस printer का इस पर right click करेंगा यहीं से डायक्ली स्कैन कर सकते हैं यह स्कैन करने के लिए कोई भी other software भी आप डाउनलोड कर सकते हैं net से तो आई होब आपको इस वीडियो में कैसे इस काइन करना कैसे पिंट आउट देने के लिए कोई भी document आप open करेंगे open करने के बाद यहां पर आपको simple कोई भी matter अगर टाइप होगा टाइप करने के बाद का command होता है control P, control P press करेंगे या प्रिंट और जैने जैसे शीकिन अर्ट को नाम आपके सामने आएगा हो जैसे यहां कोई भी मैटर अगर टाइप किया हमने यहां ले सकते हैं printer में हमारा printer का नाम सो कर गया और यहां पर लिखाओ मतलब printer हमारा connect है हमाई इस laptop से उसके बाद simple आपको print पे क्लिक कर देना है आपको जो भी print out रहेगा चाहे वो पीडियाप चाहे डाकुमेंट वो print out का command आपके printer में जाने के बाद print out आपका निकलने लगेगा आपके printer से जैसे मेरा print out भी निकलने लगा printer से और इन सब के बावजूद भी अगर आपको कोई question है तो हमें comment box में comment करके पूछ सकते हैं तो अगर इस वीडियो से आपको थोड़ा सा भी support मिला हो तो हमाया चैनल को subscribe करके जरूर हमें support करिएगा जिससे हम आगे भी इसी तरीके से और अच्छे अच्छे और नए नए वीडियो चैनल के माद्यम से आप सभी लोगों तक पहुचाते रहें और आप घर बैठे और भी बिल्कुल फ्री में हमारी वीडियो को देखके आपनी प्रॉब्लम को resolve कर पाएं या फिर आपनी knowledge को और increase कर पाएं तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ अब तक लिए टिक किया बाबाई